लेटिस अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंबिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूलें ट्राइफिक पुलिस ने लॉंच किया सेफ ड्राइविंग मोबाइल आप आटो चालकों को बाटी गई फर्स्ट एड कीट नोइमबाई ट्राइफिक पुलिस ने मंगलवार को वहन चालकों के लिए ड्राइव सेफ मोबाइल एप की लॉंचिंग की DCP सुनी लोखंडे ने तुर्बे ट्राइफिक चोकी में एप की लॉंचिंग करते हुए बताया कि ड्राइव सेफ मोबाइल एप नाम के अनुसार ही वहन चालकों को रोड पर ट्राइफिक और लोकेशन की सही जानकारी देने के साथ ही ओवर स्पीडिंग पर एलर्ट करेगा और दुरगटनाओं को रोकने में मददगार की भूमी का निभाएगा यह आएसे स्पॉट है जहां पर एक से ज्यादा व्यक्ति का मुर्ति हो चुका है वहां पहुचने से 300 मिटर पहले ही आपको इंटिमेशन आ जाएगा कि आप ब्लैक स्पॉट में इंटर कर रहे हो और सेकंड इंटिमेशन आपको 100 मिटर पर आ जाएगा तो इस तरीके से आ से सेफली ड्राइव कर पाएंगे तो इस आप का उपयोग आप ज्यादा से जादा कीजिए इस आप के माध्यम से नभी मुंबई में जब भी आप ड्राइव करेंगे तो आप सेफली ड्राइव कर सकते हैं और मैं आप से ज्यादा से ज्यादा इस आप का उपयोग करने के लिए प्रसार करने का और नागरिकों को यह आवान करता हो कि वो इस माध्यम से नभी मुबशार में सुरक्षित प्रवास करें जो भी कोई दिक्कत आए होगी अप में तो इसको हम अपडेट करेंगे और भी कुछ उसमें आपको लगता है कि इसमें ये फीचर आड़ करना चाहिए तो हम वो अपडेट करेंगे इसके लिए आप ट्राफिक बांस से कॉंटेक्ट कर सकते हैं वहीं इस एप के निर्माता ड्रेक्टर अमीद बरवे ने बताया कि मुंबई और नॉइंबई में होने वाली दुरगटनाओं के कारणों और चुनोतियों का सर्वेक्षन करने के बाद इस एप को डिजाइन किया है उन्होंने वहां चालकों से आप का लाव उठाने का पर जिसको बोलते हैं लोकेशन आइडिंग करा एं लें उसके बाद ये फाइनली टेस्टिंग टेस्ट करने के बाद इए अभी फाइनल प्रोड़क्त प्ले स्टोर पर अवेलेवेले करें से ब्योरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया